हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माइच्वाइस केच्छन आज मैं बनाने जा रहे हूं समर स्पेशल एक और जूस की रेसेपी तो यह देखिए कितना बढ़िया ही लग रहा है और इसको मैंने एक बनाया है अलग से इंग्रीजियंट से जो कि शायद ही आप लोगों ने कभी ट्र बढ़िया गाड़ा जूस हमारा बनके तयार हुआ है और वह भी बिना दूद के तो आए बनाना स्टार्ट करते हैं तो यह देखिए गाईज यह है मेरे पास आदा खरबूजा और इसके में निकाल लूगी बीज तो आज का जूस जो है हम बनाएंगे खरबूजे के बीज से आपने खरबूजे का जूस बनाया होगा खरबूजे के आइस क्रिम बनाई होगी लेकिन शायद कभी खरबूजे के बीज का इस तरीके से यूस किया होगा क्योंकि पहले टाइम में या अभी भी कुछ लोग क्या करते हैं कि यह जो खरबूजे के बीज होते हैं इसको द बढ़िया बनके तयार हुआ था आप बिलीब नी करेंगे जब तक कि आप इसको ट्राइ नी करेंगे तो इस समर में जरूर बनाईएगा तो आएए बनाना ये स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले ये जो हमारे बीज हैं इसको गुदे के समेती हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे और इसके साथ साथ हम डाल देंगे इसके अंदर शूगर अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग ली जितना आपको मीठा चाहिए अगर आपका खरबुजे के मीठा है तो आप कम शूगर डाल येगा और इसके साथ साथ मैं इसके अंदर डाल दूंगी एक नीमबू का अधा चमच काला नमक और थोड़े से पुदी लें और इसके साथ साथ डाल दूंगी थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर और बस अब इसके अंदर मैं डाल दूंगी एक ग्लास पानी थंडा पानी है बिलकुल आप चाहें तो नॉर्मल वाटर भी ले सकते हैं और यहां मैं मैंने इसको ग्राइन कर लिया है यह देखे कितना बढ़िया जाग वाला हमारा जूस बनके तयार हुआ है बस अब इसको एक बार स्टेन कर लेते हैं ताकि जो इसका गूदा वगरा है वह अलग निकल जाए और हमारा जूस हमें मिल जाए तो यहां पर देखिए सारा जो है और अभी थोड़ा सा गूदा गूदा सा रह गया है इसको भी हम अच्छे से चान लेंगे ताकि जो बीच के अंदर न्यूट्रिशन्स वैल्यू होती है वो भी हमारे जूस में हमें मिल सकें तो बहुत ही हेल्दी जूस होता है यह इस समर्भ में आप जरूर ट्राई करके और यकीन मानियगा इस बहुत ही टेस्टी लगता है आप लोगों ने शायद ही कभी इस बीच का जूस बनाया होगा तो यह देखे सारा जो है जूस मैंने निकाल दिया है और अब यह जो एक्स्ट्रा पार्ट है बेकार इसको हम निकाल देंगे तो यह छिलके ही होते हैं ज इसको आइस के साथ सर्फ करें लेकिन मैंने बहुत चील वाटर लिया था तो इसलिए मैंने आइस का इसमें यूज नहीं किया है तो बस रेडी है हमारा घरबूजे के बीच का बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सा जूस रेसेपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक सबिस्क्र और शेयर करना बिलकुल मत बूलेगा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर करेगा मिलते हैं यह किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए एक घर पे रहिए स्वस्त रहिए अपनों के साथ रहिए और मेरी वीडियो को इंजॉई करते रहिए थैंक यू थैंक्स वर वाचिंग